Hello guys, this is Sachin Chauhan and welcome back to the another video guys. Guys एक क्वेश्चन मेरे से बहुत बार पुटअप हो रहा था कि सचिन भाई हमें ये बताइए कि हम किस तरीके से लो लाइट में street photography कर सकते हैं। बेसिकली मेरी ये एक सीरीज़ है street photography की, इन सर्च ऑफ लाइट, जो काफ़ी ज़्यादा मतलब थोड़ा उसे रिकग्निशन मिला, काफ़ी ज़्यादा पब्लिश हुई है वो, ठीक है। तो उस वर्क को देख के मेरे से बहुत सारे photographers ने पूछा कि सचिन भाई हम हम किस तरीके से, या आपको जो सारा वर्क है ये लो लाइट का है, तो हम किस तरीके से लो लाइट में photography कर सकते हैं, street photography कर सकते हैं, तो आप कुछ टिप्स शेयर कीजिए। सो गाइस इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कुछ टिप्स जो आप ध्यान से सुनना अगर आप लो लाइट में या नाइट photography, street photography करने वाले हैं, करना चाहते हैं या फिर। सो गाइस ये वीडियो होने वाली है बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव। तो सो गाइस अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। So without time waste let's get started. So guys जो फर्स्ट टिप है वो है कि यूज़ बिग अपर्चर। अगर आपको कंफ्यूजन है कि अपर्चर क्या होता है तो मैं आई कार्ड में आपको लिंक दे देता हूँ, वहाँ पे जाके आप पहले अपर्चर की वीडियो देखिए, वहाँ से बैक आइए, ठीक है, तब आपको मैं अपर्चर के बारे में आगे बताऊंगा। बट जिन लोगों को अपर्चर पता है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैक्सिमम नंबर ऑफ व्यूअर जो मेरी videos कंटिन्यू बेसिस पे कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है, उन्हें पता होगा अपर्चर के बारे में। तो आपकी लेंस में अगर जैसे मेरे अभी फूजी फिल्म में अपर्चर एफ टू पॉइंट एट तक जाता है तो मैं एफ टू पॉइंट एट कर लूँगा सबसे पहले अगर मैं नाइट में street photography कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि भाई street photography में तो एफ नाइन या एफ इलेवन बोलते हैं, वो बोलते हैं एक डे टाइम में, लेकिन जब आपके पास मतलब चॉइस नहीं है, अगर आपको नाइट में photography करना है तो आपको अपना अपर्चर खोलना होगा। जैसे मेरे जो मैं लास्ट जो कैमरे से photography करता था वो निकॉन डी बावन सौ से, उसमें अपर्चर जाता था एफ थ्री पॉइंट फाइव, तो मैं उस पर एफ फोर रखता था हमेशा मैक्सिमम जब भी मैं नाइट में photography करता था। सो गाइज आपको अपना अपर्चर रखना है जितना आप खोल सकते हैं। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैक्सिमम नंबर ऑफ photographers के पास बेसिक किट लेंस होगा जिसका अपर्चर ज़्यादा है 3.5 से 5.6, तो आपको अपना अपर्चर 3.5 से लेकर या 4, 3.5 या 4, इन दोनों में से कुछ भी रख सकते हैं जब भी आप नाइट photography कर रहे हैं। दूसरी चीज़ आ जाती है हमारी आईएसओ की। तो दूसरा टिप है आईएसओ को लेके बहुत सारे फोटोग्राफर ये कहते हैं कि यार आईएसओ लो रखना चाहिए, लो रखना चाहिए, नहीं तो ग्रेन आ जाती है फोटो में। बट मैं ऐसा नहीं करूँगा। अगर आप नाइट में photography कर रहे हैं, आपने अपना अपर्चर लो रख लिया, मान लीजिए एफ फोर रख लिया, ठीक है, आप अपना आईएसओ 4000 तक ले जा सकते हैं। इट डजेंट मैटर कोई सा भी कैमरा हो, मैं निकॉन डी बावन सौ जैसे कैमरे में जो सिर्फ तीस हज़ार का कैमरा है उसमें भी मैंने चार हज़ार पे जाके photograph क्लिक करी है। और street photography में कुछ भी मैटर नहीं करता है, सिर्फ एक चीज़ मैटर करती है, वो है स्टोरी, कंपोजिशन और आपका विज़न, ठीक है।
इमेज क्वालिटी मैटर करती है, बट इतनी भी इमेज क्वालिटी ख़राब नहीं होती है, ठीक है। तो आप मेरे पे भरोसा कीजिए और एक्सपेरिमेंट कीजिए और आप अपना आईएसओ रख सकते हैं चार हज़ार से पाँच हज़ार जब आप लो लाइट में कर रहे हैं, ठीक है। मतलब it depend upon your situation ji, situation क्या है उसके हिसाब से आप अपना आईएसओ सेट कीजिए, ठीक है, लाइट के हिसाब से। तीसरी टिप है आपकी शटर स्पीड को लेके। शटर स्पीड आपको रखनी है एक बाय साठ से लेकर एक बाय एक सौ पच्चीस तक, बट मैं मैक्सिमम एक बाय साठ रखता हूँ जब भी मैं लो लाइट में खींचने जाता हूँ। मैं काफ़ी ज़्यादा अंधेरे में खींचता हूँ, ठीक है, तो मैं अपनी शटर स्पीड रखता हूँ एक बाय साठ तक। और गाइस सबसे इंपॉर्टेंट, ये जो मैं तीनों चीज़ें रख रहा हूँ वो रख रहा हूँ मैं मैनुअल मोड पे। मैं अपने मैनुअल मोड पे क्लिक कर रहा हूँ लो लाइट में। ना तो मैं अपर्चर प्रायोरिटी यूज़ कर रहा हूँ, ना मैं शटर प्रायोरिटी यूज़ कर रहा हूँ, ना मैं प्रोग्राम मोड यूज़ कर रहा हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ मैनुअल मोड में, ताकि क्योंकि नाइट में क्या होता है हर जगह पे लाइट चेंज होती जाती है, तो आपको उसके हिसाब से अपनी कैमरा सेटिंग्स चेंज करनी होती है। मैं आपको वो कैमरा सेटिंग्स बता रहा हूँ जो मैं नाइन्टी परसेंट रखता हूँ अपनी नाइट स्ट्रीट photography के अंदर। तो आपको अपना अपर्चर रखना है एफ फोर, आपको अपना आई एस ओ रखना है चार हज़ार, आपको अपना शटर स्पीड रखना है एक बाई साठ। ये मेरे मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम मेरी जो इन सर्च ऑफ लाइट है इसी कैमरा सेटिंग्स पे क्लिक करी गई है। अब मैं आपको एक और चीज़ बताता हूँ जो आपको इंपॉर्टेंट है, जो आपको ध्यान में रखनी चाहिए, वो है चेज द लाइट. हमेशा नाइट में भी अंधेरा है ना, तभी भी आप लाइट को चेज कीजिए कि लाइट किस तरफ से आ रही है, वहां पे जाके आप क्लिक कीजिए photograph को, ठीक है। तो उससे क्या होगा, आपके जो सब्जेक्ट है वो बहुत अच्छे इल्यूमिनेट होंगे लाइट की वजह से। तो आप मेरे बहुत सारी photograph में देखेंगे मैं लाइट को यूज़ करके ही अपने सब्जेक्ट, मतलब अपने सब्जेक्ट के बैक में लाइट यूज़ करके उन्हें इल्यूमिनेट करता हूँ और उनको अट्रैक्टिव बना, उन्हें हाईलाइट करता हूँ, ठीक है, एक तरीके से, ठीक है। तो आपको लाइट को चेज करना है और उसी के एरिया में अपने सब्जेक्ट को कंपोज करना है, आप जिस तरीके से कर सकते हैं, तो चेज द लाइट. और एक और टिप है जो मुझे लगा है आपको देना चाहिए कि आप जब भी पोस्ट प्रोसेसिंग कर रहे हैं, ठीक है, तो अपनी इमेज को थोड़ा सा अंडर ही रखें, कॉन्ट्रास्ट ही बढ़ाए रखें, ताकि वो जो, अ, मतलब एक फील रहे उसके अंदर। ऐसा नहीं आपने बहुत ज़्यादा ब्राइटनेस ओपन कर दिया, बहुत ज़्यादा शेडोज़ ओपन कर दी, तो उसमें उतना मज़ा आता नहीं है। तो हमेशा एक अंडर ही रखें। सो गाइस, ये मैंने शेयर करें अपने सारे टिप्स, सीक्रेट टिप्स जो भी मैं क्लिक करता हूँ अपनी in search of light series को लेके या नाइट स्ट्रीट photography को लेके, तो मैंने आपको सब कुछ बता दिया है। इन सारे कैमरा सेटिंग्स को, इन सारे पॉइंट्स को आप अपना ध्यान में रख के अगर आप स्ट्रीट photography करेंगे नाइट में, आई एम डैम श्योर आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं मेरी वीडियो कैसी लगी, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जो भी नाइट photography या नाइट स्ट्रीट photography में इंटरेस्टिंग है, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें इस तरीके की इन्फॉर्मेटिव videos देखने के लिए। So thanks for watching guys.